निकाय चुनाव नतीजे तय करेंगे सपा और बीजेपी के इन नेताओं का भविष्य। कईयों की कुर्सी जाने का मंडरा रहा खतरा। अखिलेश यादव ने तैयार कर ली लिस्ट और बीजेपी ने भी दे दिए सख्त निर्देश। जिनके कंधों पर था प्रभार, अगर वहां हारी पार्टी तो होगी कुर्सी से छुट्टी। योगी सरकार के कई मंत्रियों की तो कुर्सी जानी तय। सपा में भी बड़बोले नेताओं की सिट्टी पिट्टी हो रही अभी से गुम। अखिलेश ने पहले ही दिया था सख्त संकेत, अगर कर सको तभी जिम्मेदारी लो। बीजेपी ने तो मंत्रियों को पांच महीने पहले ही दी थी जिम्मेदारी। जिस प्रभारी के क्षेत्र में पार्टी की होगी हार, उसके हाथ से चली जाएगी कुर्सी। इन चार मंत्रियों का हाल तो अभी से बेहाल।
निकाय चुनाव का मतदान अभी पूरी तरीके से नहीं हो पाया है कि सियासी दलों में सर्जिकल स्ट्राइक के संकेत मिलने लगे हैं। लोकसभा चुनाव का सेमीफाइनल ये निकाय चुनाव सपा और बीजेपी के कई नेताओं के करियर पर ब्रेक लगाने वाला साबित हो सकता है, क्योंकि जिन नेताओं ने अपने अपने जिले में जीत का दावा ठोका है, उनके जिले में अगर पार्टी को हार का सामना करना पड़ता है तो फिर कुर्सी का जाना तय माना जा रहा है। ऐसे में सपा ने लिस्ट बनाकर तैयार कर ली है और बीजेपी ने अभी से संभावनाओं को तलाश करना शुरू कर दिया है। बताएंगे कि सपा में निशाने पर कौन कौन है, लेकिन शुरुआत बीजेपी से करते हैं। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अपने सभी मंत्रियों को पांच महीने पहले ही जिले का प्रभारी नियुक्त कर दिया था और निकाय चुनाव में उनकी जिम्मेदारियां तय कर दी गई थीं। वहीं समाजवादी पार्टी के कई वरिष्ठ नेता जो पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष को लगातार ये भरोसा दिलाते आ रहे थे कि वे निकाय चुनाव में अपना जिला जीत कर दिखाएंगे, उनकी साख भी दांव पर लगी हुई है। बीजेपी आलाकमान ने निर्देश दिए थे कि निकाय चुनाव के पहले प्रदेश के पच्चीस हजार कमजोर बूथों को दुरुस्त किया जाए। इसके लिए योगी सरकार ने मंत्रियों को अलग-अलग जिलों का प्रभारी बनाया था और उन्हें जिले भेज दिया गया था। योगी मंत्रिमंडल के लगभग सभी मंत्रियों को यह जिम्मेदारी सौंपी गई थी कि वे अपने अपने प्रचार वाले जिलों को जीत कर लाएं, लेकिन निकाय चुनाव के प्रथम चरण में मतदान कम होने से मुख्यमंत्री और उनके मंत्रियों की जान आफत में है। रिपोर्ट मंगवाई गई है, उसमें सबसे बड़ी वजह बड़ी संख्या में मतदाताओं का नाम मतदाता सूची से गायब होना बताया गया है। इस मामले में जानकारी मिली है कि जिस घर में दस वोट थे उनमें आठ लोगों के नाम लिस्ट से गायब थे, जिसकी वजह से वो मतदान केंद्र तो गए लेकिन वोट नहीं डाल पाए। सूत्रों का कहना है कि योगी आदित्यनाथ ने अपने मंत्रियों को इतनी बड़ी खामी के लिए तलब किया है। जिलों के प्रभार वाले सभी मंत्रियों से पूछा गया है कि इतनी बड़ी चूक की भनक आखिर आप लोगों को कैसे नहीं हुई। इस सवाल का जवाब अब तक कोई मंत्री नहीं दे पाया है। सबने जिला प्रशासन पर इसका दोष मढ़ने की कोशिश की, लेकिन वे अपने जवाब से योगी को संतुष्ट नहीं कर पाए। सूत्रों का कहना है कि इस बार चार मंत्री ऐसे हैं जिनका मंत्री पद जाता हुआ उन्हें साफ दिखाई दे रहा है। उधर समाजवादी पार्टी में भी जिला जीत का दावा करने वाले नेताओं की निकाय चुनाव परिणाम आने के बाद पोल खुलनी तय है। सपा संरक्षक मुलायम सिंह यादव के निधन के बाद इन नेताओं ने अपने बड़बोलेपन से अखिलेश यादव को प्रभावित करने की कोशिश की थी, लेकिन अब पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष के सामने उनकी पोल खुलनी तय है।
टिकट न मिलने से पार्टी से बागी होकर निर्दलीय चुनाव लड़ रहे सैकड़ों नेताओं पर निकाय चुनाव के बाद सपा से बाहर होने की तलवार लटक रही है। सपा के सूत्र बताते हैं कि 2024 के लोकसभा चुनाव के पहले अखिलेश यादव पूरी गंभीरता से भीतरघात की समस्या को लंबे अरसे से जूझ रही पार्टी से समाप्त करना चाहते हैं और इसकी कोशिशों में लगे हैं। UTTARPRADESH में हो रहे निकाय चुनाव 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव की पटकथा लिखने जा रहे हैं। ऐसे में देखने वाली बात यह होगी कि आखिर कौन से राजनीतिक दल से कौन बाजी मार पाता है और कौन जीत हासिल करता है। देखने वाली बात यह भी होगी कि हार के बाद किस मंत्री की कुर्सी जाती है और किस मंत्री की कुर्सी बचती है। सपा में कौन से नेता की छुट्टी अखिलेश यादव करते हैं और कौन से नेता को अखिलेश यादव शाबाशी देते हैं।